हाँ, तो देखिए एफरेंट आर्टेरियोल से क्या हुआ, प्लाज्मा आया। कितना प्लाज्मा आया, हंड्रेड एम एल प्लाज्मा हमने मान लिया आया, फिल्ट्रेट हुआ, ठीक है। अब फिल्ट्रेशन होने के बाद क्या होगा, जो प्लाज्मा में क्या क्या चीज़ें नॉर्मली क्या क्या चीज़ें होती हैं, नॉर्मली सोडियम आयंस होते हैं एंड सोडियम आयन होते हैं एंड बाइकार्बोनेट आयंस होते हैं। तो क्या होता है, हमारी जो प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है यानी पीसीटी है, यानी नेफ्रॉन का फर्स्ट पार्ट जो है, इसमें सेल्स होती हैं, ये हैं एपिथेलियल सेल्स। एक सेल को हमने बड़ा करके बनाया है, तो इसमें कैसे सोडियम, कैसे carbonic acid, bicarbonate ion reabsorb होता है, उस चीज़ को जानते हैं, क्योंकि क्योंकि हमें देखना क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट रीजन में कैसे कैसे रीएब्जॉर्प्शन होता है, कैसे कैसे एब्जॉर्ब की जाती है चीज़ों को, ठीक है। अब देखो ये होता क्या है, सोडियम जो है, सोडियम क्या है, सोडियम सोडियम फिल्ट्रेट होगा, बाइकार्बोनेट आयन फिल्ट्रेट होंगे एंड क्या कहते हैं मैग्नीशियम भी फिल्ट्रेट होता है, कैल्शियम भी फिल्ट्रेट होता है and chlorine ion, chlorine chloride ions भी फिल्ट्रेट होते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट रीजन में डिफरेंट डिफरेंट री एब्जॉर्प्शन होता है, तो उसको हम डिफरेंट डिफरेंट, अभी हम बात करें, देखो सोडियम, सोडियम क्या होता है, सोडियम रीएब्जॉर्प्शन कैसे होता है। तो सोडियम क्या है बेसिकली, सोडियम एक चार्ज मॉलिक्यूल है। कैसा मॉलिक्यूल है, चार्ज मॉलिक्यूल, चार्ज मॉलिक्यूल है, ठीक है। यानी कि यह लिपिड में डिज़ोल्व नहीं होगा, तो इसको डिज़ोल्व यानी, यानी कि जो चार्ज सोडियम जो है चार्ज मॉलिक्यूल है, यानी ये लिपिड में डिज़ोल्व नहीं होगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये पीसीटी है, पीसीटी का ये ये जो पार्ट है, पीसीटी की जो सेल्स हैं, ये जो सेल्स है इसे हम बोलते हैं बेजोलेटरल साइड। ये जो साइड है, ये वाली जो साइड है, इसे हम बोलते हैं बेजोलेटरल साइड, लिख देते हैं, नेमिंग कर देते हैं, इसे हम बोलेंगे बेजोलेटरल साइड। और ये कौन सी साइड है, ये वाली साइड है, ये है ल्यूमिनल साइड। एंड तो है क्या मतलब, अब जो हमारी सेल, हमारी जो सोडियम है, सोडियम चार्ज मॉलिक्यूल है, चार्ज मॉलिक्यूल यानी ये लिपिड में सॉल्युबल नहीं है, यानी हमारी जो सेल्स होती है उस लिपिड मेम्ब्रेन की बनी होती है, लिपिड बाई लेयर की बनी होती है, तो ये डिज़ोल्व नहीं होगी। तो इसको डिज़ोल्व कराने के लिए क्या होता है, स्पेशल टाइप का प्रोटीन होता है, स्पेशल टाइप का प्रोटीन होता है जि, जिसे हम कहते हैं ट्रांसपोर्टर प्रोटीन, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रांसपोर्टर प्रोटीन। अब ये कहाँ पर होता है? यह होता है ल्यूमिनल साइड। ये कौन सी साइड है? ये वाली साइड है ल्यूमिनल साइड, और ये वाली साइड कौन सी है? ये वाली साइड है बेजोलेटरल साइड। कौन सी साइड है ये? ये है बेजोलेटरल साइड। यानी कि यहाँ के जो कंपोनेंट होंगे वो यहाँ नहीं जा पाएंगे और यहाँ के जो कंपोनेंट हैं वो यहाँ नहीं जा पाएंगे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ये जो साइड है इसे हम बोलते हैं बेजोलेटरल साइड, और ये जो साइड है तो कौन सी साइड है? ये वाली साइड, इसे हम बोलते हैं ल्यूमिनल साइड। अब ल्यूमिनल साइड में क्या होता है, सोडियम, हमने कहा सोडियम चार्ज मॉलिक्यूल है। अब सोडियम को ट्रांसपोर्ट करने के लिए क्या होता है, सोडियम को ट्रांसपोर्ट करने के लिए ट्रांसपोर्टर प्रोटीन लगी होती है। कौन सी प्रोटीन लगी होती है? ट्रांसपोर्टर प्रोटीन लगी होती है। तो ये क्या करता है, यह सोडियम को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब सोडियम को एब्जॉर्ब कर लेगा तो क्या करेगा यह, अब हम अब यह सोडियम को ट्रांसपोर्ट करे, अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा तो यह क्या देगा यहाँ पर, यह दे देगा एक प्रोटॉन को। अब क्वेश्चन ये बनता है कि सोडियम इसको एब्जॉर्ब, मतलब ये जो कोशिका है, ये जो सेल है, सोडियम को एब्जॉर्ब क्यों कर रही है? देख लेते हैं, जान लेते हैं क्यों एब्जॉर्ब कर रही है। देखिए, जो एपिथेलियल सेल्स होती है, एपिथेलियल की एपिथेलियल की सेल्स पे क्या होती है, स्पेशल टाइप का क्या होता है, ट्रांसपोर्टर होता है, ठीक है। इस क्या होता है, ट्रांसपोर्टर, जिसे हम बोलते हैं, इसके नेमिंग लिख देते हैं, इसे हम बोलते हैं sodium potassium transporter, transporter, sodium potassium transporter, या फिर इसी को ही हम बोलते हैं सोडियम पोटेशियम एटीपेजेस, इसी को हम बोलते हैं सोडियम पोटेशियम एटीपेजेस। तो होता क्या है, देखिए ये करता क्या है, ये जो है ये करता क्या है, ये क्या करता है, यह सेल से एटीपी को गेन करता है। एटीपी अब ये सेल से क्या करता है, एटीपी को अपने अंदर, अपने आप को एटीपी अपने अंदर एटीपी को लेता है, अपने आप को एनर्जाइज करता है, ईट करता है। किसको ईट करता है? एटीपी को ईट करता है, जिससे क्या होगी, इसे एनर्जी मिलेगी। और जब इसको एनर्जी मिलेगी तो ये क्या करेगा, यह इस सेल के अंदर से, इस यानी एपिथेलियल सेल्स के अंदर से क्या करेगा, यह थ्री सोडियम आयन बाहर, यानी कहाँ बाहर, यानी इंटरस्टिशियल एरिया में ये भेज देगा। एंड एंड ये क्या करेगा, यह जो चैनल है, ट्रांसपोर्टर है, ये क्या करेगा, दो पोटेशियम को इन करा लेगा, ठीक है, यानी तीन पोटेशियम को बाहर भेजेगा और दो पोटेशियम को अंदर ले लेगा। कब लेगा? जब ये एटीपी, एटीपी को खाएगा। एटीपी को खाएगा तो क्या करेगा, एनर्जाइज हो जाएगा। एनर्जाइज हो जाएगा तो क्या करेगा, ये सोडियम को लीक कर देगा। कहाँ? बाहर की साइड। बाहर की साइड में भी कहाँ? बेजोलेटरल साइड, ठीक। और बेजोलेटरल साइड से क्या आएगी चीज़? पोटेशियम आएगा। कितने पोटेशियम आएंगे? दो पोटेशियम आएगा। इसलिए ये जो सेल है, ये सेल जो है क्या कर रही है, सोडियम को एब्जॉर्ब कर रही है। और जब ये सोडियम को एब्जॉर्ब करेगी तो क्या करेगा, जब ये जो प्रोटीन, इसका नाम लिख देते हैं, इसे हम बोलते हैं, इस, इस इसको नाम लिख देते हैं, इसे हम बोलते हैं ट्रांसपोर्टर। किस चीज़ को ट्रांसपोर्ट कर रहा है अभी देखते हैं। ये transporter protein, sorry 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 protein, transporter protein है जो क्या कर रहा है, सोडियम को अपने अंदर रीअब्जॉर्ब कर रहा है। और ये क्या रिलीज़ कर रहा है, यह रिलीज़ कर रहा है एक प्रोटॉन, यानी एक सोडियम को रिलीज एब्जॉर्ब करेगा तो एक प्रोटॉन रिलीज़ करेगा, एक सोडियम एब्जॉर्ब एक प्रोटॉन रिलीज़ करेगा, ठीक है। एंड अब क्या होगा, अब देखिए क्या होगा। अब देखिए हमने कहा ब्लड प्लाज्मा के साथ साथ क्या क्या चीज़ें आ रही हैं, सोडियम आ रहा है एंड बाइकार्बोनेट आयंस आ रहे हैं। बाइकार्बोनेट आयंस ये भी आएंगे यहाँ पर, कहाँ पर, पीसीटी पर। पीसीटी पर आएंगे तो क्या होता है, पीसीटी पर क्या आएंगे, बाइकार्बोनेट आयन आएंगे, बाइकार्बोनेट आयन आएंगे। और ये जो प्रोटॉन है, यह प्रोटॉन इससे जुड़ जाएगा, इससे जुड़ जाएगा तो क्या होता है, यहाँ पर स्पेशल टाइप का एक क्या होता है, स्पेशल टाइप का यहाँ पे क्या होता है, प्रोटीन होती है या एंजाइम, एंजाइम होती है, स्पेशल टाइप की एंजाइम होती है, प्रोटीन होती है। ये क्या करती है, ये स्पेशल टाइप की क्या होती है, एंजाइम होती है। ये क्या करती है, ये क्या करेगी, यह क्या करेगी, यह इसको बाइकार्बोनेट आयन को चेंज कर देगी काय में, बाई का सॉरी कार्ब कार्बोनेट आयन को, कार्बोनेट आयन है, कार्बोनेट आयन है और साथ के साथ ये क्या है, प्रोटॉन है। एक प्रोटॉन और एक कार्बोनेट आयन मिलकर बना देंगे क्या, कार्बोनिक एसिड। क्या बना देंगे, कार्बोनेट है, कार्बोनेट और प्रोटॉन मिलके क्या बन जाएगा, प्रोटॉन मिलके बन जाएगा कार्बोनिक एसिड। अब कार्बोनिक एसिड, कार्बोनिक एसिड पर क्या होता है, कार्बोनिक एसिड एक एंजाइम होता है। यह एंजाइम क्या करेगा, कार्बोनिक एसिड को दो भागों में तोड़ देता है। कौन से दो भागों में तोड़ देता है? Carbon dioxide and water. Carbon dioxide and water को तोड़ देता है। अब क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है ये होता क्या है, ये बेसिकली है क्या, ये जानते हैं ये क्या है, एसिड है। एसिड होता है मतलब क्या है, ये लिपिड में सॉल्युबल है। लिपिड में सॉल्युबल है तो क्या मतलब, लिपिड में सॉल्युबल है यानी ये कहाँ चले जाएगा, यानी ये री एब्जॉर्ब हो जाएगा। कहाँ री एब्जॉर्ब हो जाएगा, एपिथेलियल सेल में री एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो इस एंजाइम का नाम लिख देते हैं। इस एंजाइम का नाम क्या है, इस आ, इसने बेसिकली क्या किया, इसने कार्बोनिक एसिड को दो भागों में डिसॉल्व किया। कौन से दो भाग हैं, एक है कार्बन डाइऑक्साइड, एक क्या है वाटर। तो इसे हम बोलते हैं क्या है, इसे हम बोलते हैं carbonic, carbonic anhydrase, hydrase, carbonic anhydrase, ठीक है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज ने क्या किया, इसने कार्बोनिक एसिड को कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में तोड़ दिया, ठीक। अब ये है कार्बन डाइऑक्साइड, हमने कहा ना ये क्योंकि हमारी जितनी भी बॉडी है, जितनी बॉडी की सेल्स हैं वो क्या रिलीज़ करती है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करती हैं, ठीक है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एक एसिडिक है, तो ये क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड रीएब्जॉर्ब हो जाएगा। कहाँ, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, लिपिड सॉल्युबल होता है, क्योंकि ये सेल खुद प्रोड्यूस करती है, तो ये क्या होता है, लिपिड सॉल्युबल होता है। लिपिड सॉल्युबल होगा तो यानी ये ईजीली आराम से क्या हो जाएगा, डिजॉल्व हो जाएगा। कहाँ डिजॉल्व हो जाएगा, एपिथेलियल सेल में। एपिथेलियल सेल में डिजॉल्व हो जाएगा तो क्या होता है, हम जानते ही हैं हर सेल में पहले से ही क्या होता है, वाटर होती है। सेल जितनी भी हमारी बॉडी में क्या है, सेल्स हैं, उसमें क्या है, वाटर है। एंड ये क्या आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड आ गया। कहाँ से आ गया, ल्यूमिनल साइड से आ गया। कहाँ आ गया, इन यह आ गया कहाँ, सेल में आ गया। अब सेल में क्या होता है, यह वाटर और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर, वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर ये बन जाते हैं इस कार्बोनिक एसिड। क्या बन जाते हैं, कार्बोनिक एसिड। अब कार्बोनिक एसिड बन जाएंगे तो यानी इसको चेंज, इसको बनाएगा कौन, कार्बोनिक एसिड, इसको वही जिसका नाम है कार्बोनिक एनहाइड्रेज। यही क्या करेगा एंजाइम, यही एंजाइम इसको कन्वर्ट करेगा काय में, कार्बोनिक, कार्बोनिक एसिड में, ठीक है। और कार्बोनिक एसिड जो होता है, यही कार्बोनिक एसिड यही कार्बोनिक एसिड दो भागों में टूटता है, एक देता है प्रोटॉन और एक देता है कार्बोनेट आयन। एक क्या देता है? कार्बोनेट आयन। अब कार्बोनेट आयन जब बन हो जाते हैं सेल्स में तो कार्बोनेट आयन हो जाएंगे तो क्या होगा, सेल्स की बेजोलेटरल साइड पे स्पेशल टाइप की प्रोटीन होती है। यह प्रोटीन क्या करेगी, यह प्रोटीन यह प्रोटीन क्या करती है, यह प्रोटीन कार्बोनेट आयन को ब्लड में भेज देती है। कहाँ भेज देती है? ब्लड में, ताकि क्या बना रहे, ताकि एल्कलाइन मीडियम बना रहे। किस चीज़ का मीडियम बना, एल्कलाइन मीडियम बना रहे? ब्लड का एल्कलाइन मीडियम बना रहे, क्योंकि ब्लड का एसिड बेस बैलेंस करना है ना हमारे लिए। तो ब्लड क्या होता है, बेसिकली बेस होता है, एंड नॉर्मल जो चीज़ें होती है जैसे नॉर्मल यूरिन क्या है, एसिडिक होती है, और ब्लड क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, एसिड बेस बैलेंस हो रहा है, तो क्या होता है, ये जो स्पेशल टाइप की प्रोटीन है यह कार्बोनिक एसिड को ब्लड में भेज देती है ताकि एल्कलाइन मीडियम बन, बना रहे। और क्या होता है इसी के दौरान ये जो प्रोटीन है यह प्रोटीन क्या करती है, जब एक कार्बोनिक एसिड को एक, एक कार्बोनेट को भेजती है ब्लड में तो एक क्लोराइड आयंस को सेल के अंदर ले आती है। तो यह प्रक्रिया होती रहती है, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या जाना, अभी तक हमने ये जाना hundred percent hundred M L blood filtrate हुआ, हंड्रेड एम एल फिल्ट्रेट हुआ एम एल तो ब्लड फिल्ट्रेट हुआ तो उसमें क्या होता है, उस पर होता है सोडियम एंड कार्बोनिक कार्बोनेट।